हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
कोहिनूर हीरे का गवाह था आगरा का लाल किला। जानिए पूरी कहानी। कोहिनूर हीरे की कहानी इस किले से शुरू हुई। मुगलों ने आगरा किले को अपना गढ़ बनाया। यमुना किनारे बना किला अपने आप में कई इतिहास संजोए हुए है। वास्तुकला और मुगल शैली की भव्य कलाओं को दर्शाता ये किला आज ऐतिहासिक धरोहरों में शामिल है। रोजाना हजारों पर्यटक इसके दीदार के लिए पहुंचते हैं। माना जाता है कि अकबर पंद्रह में आगरा पहुंचे। उन्होंने लाल बलुआ पत्थर के साथ किले का नवीकरण करने का आदेश दिया। करीब 4000 मजदूरों ने रोजाना इस किले पर काम किया और ये किला आठ साल में बनकर तैयार हुआ। 1556 से 1573 में इस किले में हर रोज काम हुआ। आगरा का लाल किला यमुना किनारे बनाया गया था। किला एक 21.4 मीटर ऊंची दुर्ग की दीवार से घिरा हुआ है। इसके चारों तरफ चार दरवाजे हैं। वहीं पानी के लिए विशेष द्वार भी है, जिसे खजीरी द्वार, पानी का द्वार कहते हैं। ये यमुना नदी के सामने खुलता है, जहां घाटों को पानी प्रदान किया जाता था। लाल किला लगभग चौरानवे एकड़ जमीन पर फैला हुआ है। आज भी किले में दो दर्जन से अधिक स्मारक मौजूद है। लाल किला यमुना नदी के दाएं किनारे पर स्थित है। यह मुगलों के सबसे महत्वपूर्ण और मजबूत बनाए गए गढ़ में से एक है। लोधी काल के दौरान किले में कई महलों, कुओं और मस्जिद का निर्माण हुआ। बताया गया है कि जब बाबर ने अपने बेटे हुमायूं को आगरा भेजा तो उसने किले पर कब्जा कर लिया और एक विशाल खजाना जब्त कर लिया, जिसमें विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा भी शामिल था। बाबर ने यहाँ बाली का निर्माण किया। ब्रिटिश ने बैरकों को बढ़ाने के लिए अधिकांश इमारतों को नष्ट कर दिया। शायद ही 30 मुगल इमारतें दक्षिण पूर्व ओर से बचे हैं। इनमें से दिल्ली गेट, अकबरी गेट और बंगाली महल अकबर के शासनकाल के दौरान उठाए गए भवनों के प्रतिनिधि हैं। बताते हैं कि जहांगीर ज़्यादातर लाहौर और कश्मीर में ही रहते थे, लेकिन वे आगरा से नियमित रूप से दौरा करते थे और किले में रहते थे। वहीं शाहजहां ने यहाँ सफ़ेद संगमरमर के महलों को बढ़ाया। उन्होंने इसमें तीन सफ़ेद संगमरमर के मस्जिद भी बनाए।
मोती मस्जिद, नगीना मस्जिद और मीना मस्जिद। औरंगज़ेब ने अपने पिता शाहजहां को आठ साल तक किले में कैद किया। 1666 में उनकी मृत्यु हो गई और उन्हें ताजमहल में दफनाया गया। लाल किले के दो दरवाजे नदी के किनारों के आसपास के बारबीसन औरंगज़ेब ने अपनी सुरक्षा को मज़बूत करने के लिए बनाए थे। हालाँकि शाहजहां ने औपचारिक रूप से अपनी राजधानी को दिल्ली में स्थानांतरित किया था, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद आगरा ने अपनी भव्यता खो दी। शिवाजी 1666 में आगरा आए और दीवाने खास में औरंगज़ेब से मिले। औरंगज़ेब की मृत्यु 1707 में हुई और 18वीं शताब्दी में आगरा के किले का इतिहास घुसपैठ और लूट की एक गाथा है, जिसके दौरान यह जाट और मराठा द्वारा आयोजित किया गया था और अंत में अंग्रेज़ों ने बाद में 1803 में इसे कब्जा कर लिया था। लाल किला सूर्योदय से सूर्यास्त तक खुलता है। यहाँ रोज़ाना हज़ारों पर्यटक पहुँचते हैं। भारतीय पर्यटकों के लिए यहाँ प्रवेश शुल्क तीस रुपये है। वहीं सार्क देश बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, पाकिस्तान, मालदीव और अफ़गानिस्तान और बिम्स्टेक देशों बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, थाईलैंड और म्यांमार के पर्यटकों के लिए भी इसका शुल्क महज तीस रुपये प्रति व्यक्ति है। एएसआई की सूची में विदेशी व्यक्तियों के लिए प्रति व्यक्ति शुल्क पाँच सौ रुपये है।
Mind The News रूम की रिपोर्ट। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, सबसे जरूरी बात, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।